नमस्कार, मैं Raghunath Prasad आज चर्चा कर रहा हूँ अपने देश के लोकसभा सचिवालय के पूर्व सेक्रेटरी जनरल साहब श्री PDT ACHARYA के एक महत्वपूर्ण आर्टिकल की, और वही आर्टिकल, अ, में जो उसी आर्टिकल में जो तथ्य हैं वो एक भास्कर रिपोर्टर को दिए गए इंटरव्यू की। श्री राहुल गांधी जी के लोकसभा की सदस्यता को निरस्त किए जाने का मामला पूरे देश में बहस का मुद्दा है और ये महत्वपूर्ण भी है, क्योंकि एक डिफेमेशन के मामले में इनकी सदस्यता जिस तरह से निरस्त की गई कि 23 मार्च को फैसला आता है और 24 मार्च को सदस्यता निरस्त हो जाती है, तो निश्चित तौर पर कहीं ना कहीं ये बात आ रही है कि आखिर इतनी हड़बड़ी किस बात की थी। श्री आचार्य साहब सेक्रेटरी जनरल थे लोकसभा सेक्रेटेरिएट के वर्ष 2014 से लेकर दो हज़ार, अ, 2004 से लेकर 2014 तक, और सेक्रेटरी जनरल लोकसभा सेक्रेटेरिएट का पद ब्यूरोक्रेसी में सर्वोच्च पद जो कैबिनेट सेक्रेटरी, सेक्रेटरी का होता है, अ, उसके बराबरी का है, जैसा मैं समझता हूँ। उन्होंने उस आर्टिकल में, अ, चर्चा की है संविधान के अनुच्छेद 103 की, कि उसमें उन्होंने ये कहा है कि अगर कभी ये सवाल उठता है कि क्या संसद का एक मौजूदा सदस्य अयोग्यता के दायरे में आ गया है, तो इस सवाल को सबसे पहले राष्ट्रपति के पास भेजा जाएगा। राष्ट्रपति ही इस पर अंतिम निर्णय लेंगे। राष्ट्रपति अपना फैसला सुनाने के पहले इस मामले को चुनाव आयोग के पास भेजेंगे। चुनाव आयोग जो राय देगा राष्ट्रपति वही फैसला लेंगे। ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, जो राहुल गांधी, श्री राहुल गांधी जी के केस में ये नहीं हुआ है। और ये बात न केवल कांग्रेस पार्टी उठा रही है, वरन बहुत पार्टियां उठा रही हैं, और जो डिबेट चल रहे हैं डिफरेंट टीवी चैनल्स पे, उसमें भी ये बातें, अ, उठाई जा रही हैं। उन्होंने आगे कहा है कि राष्ट्रपति के फैसले का इंतजार किया जाना चाहिए था इस मामले में। उन्होंने ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के द्वारा 2009 में एक मामले में की गई टिप्पणी का भी उल्लेख किया है। ये टिप्पणी थी कि अनुच्छेद एक सौ एक तीन ए, एक सौ एक तीन ए के तहत सदन की कोई भी सीट तभी खाली घोषित की जाएगी जब राष्ट्रपति द्वारा अनुच्छेद 103 एक के तहत अयोग्यता का निर्णय लिया जाएगा। उन्होंने यह भी स्पष्ट किया है कि आर्टिकल 103 के तहत कोई सांसद या विधायक स्वतः अयोग्य नहीं हो सकता है। रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपुल्स एक्ट की धारा आठ तीन कहता है कि अयोग्य घोषित किया जाएगा। ऐसा नहीं है उसमें लिखा हुआ कि अयोग्य घोषित हो गया। श्री आचार्य ने अपना स्पष्ट मत दिया है उस आर्टिकल में कि श्री राहुल गांधी जी के संबंध में लोकसभा सेक्रेटेरिएट का notification representation of people's act section आठ तीन के खिलाफ है। इसके साथ ही आ, मैं एक डिबेट सुन रहा था न्यूज़ चौबीस पर। ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के एक लॉयर एडवोकेट श्री के के मनन साहब का और एक परहैप्स श्री अश्विनी दुबे साहब थे। श्री के के मनन साहब ने स्पष्ट ये कहा है कि लोकसभा सचिवालय का यह निर्णय जो है निश्चित तौर पर स्पीकर साहब को अटॉर्नी जनरल, सॉलिसिटर जनरल या एडिशनल सॉलिसिटर जनरल बहुत लोग हैं, उनसे राय लेना चाहिए था इस नोटिफिकेशन के पहले। इससे ये स्पष्ट होता है ये सारे डिबेट से। और श्री आचार्य साहब ने तो बखूबी जो तकनीकी पहलू हैं, जो वैधानिक पहलू हैं, जो एक्ट के विषय हैं, उसको उन्होंने क्लियर कर दिया है। अब निश्चित तौर पर पूरे देश की जनता के सामने में श्री आचार्य साहब का मत दर्पण की तरह है। मैं समझता हूँ कि आने वाले दिनों में अब कभी भी इस तरह की यदि घटना होगी तो निश्चित तौर पर जब भी डिस्क्वालिफिकेशन का सवाल होगा, श्री राहुल गांधी जी के केस में अब हम लोगों को चूँकि जुडिशियल मैटर है, आगे क्या होता है ये पूरे देशवासी प्रतीक्षा कर रहे हैं। लेकिन आगे जब भी इस तरह की बात होगी तो निश्चित तौर पर न केवल लोकसभा या जो अन्य हमारी संसदीय व्यवस्था में जो संस्थाएं हैं जहां डिस्क्वालिफिकेशन का मामला आ सकता है, चाहे वो सांसद हो या विधायक हो, तो वहां पर निश्चित तौर पर जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में जो प्रोविज़न है, आर्टिकल्स हैं और जो रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल्स एक्ट में जो प्रोविजंस हैं, निश्चित तौर पर उसका पालन होना चाहिए ताकि हमारे लोकतांत्रिक व्यवस्था पर और लोकसभा सचिवालय की स्वतंत्रता पर, चूंकि वह सरकार से इंडिपेंडेंट है, वो पूर्णतः लोकसभा स्पीकर साहब के अधीन है, तो उस पर कोई इफ़ बट की बात नहीं हो, उनकी सचिवालय के नोटिफिकेशन पर कोई सवाल पैदा नहीं हो भविष्य में। ये हमारे लोकतांत्रिक पद्धति के लिए अच्छी बात होगी। ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो निश्चित तौर पर लाइक करें, शेयर करें। अब तक मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को टच करें ताकि मेरे हर आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। आप सभी लोगों के लिए शुभकामनाएं। धन्यवाद। जय।